हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका इस नई वीडियो में। तो आज के इस वीडियो में हम Authentication वाला प्रोसेस स्टार्ट करते हैं, जिसमें हम पहला वीडियो Authentication का रख रहे हैं, email password Authentication. ठीक है, तो जहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे हमारा firebase का कंसोल ओपन है, जिसके अंदर हमारे यूजर्स की लिस्ट है email password वाले की। ऑलरेडी यहाँ पे आप देखोगे तो मैं इसे एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ। तीन हमारे पास अकाउंट है जो मैंने यूजर को रजिस्टर किया, तीनों आप देख सकते हो, Gaurav one one one, one two three and Gaurav. ठीक है, और यहाँ पे हम तीनों चीज़ें मैं आपको टेस्ट करके दिखाऊंगा। देखो, जब यूजर ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, यहाँ पे मैं अपने कंसोल को भी रख लेता हूँ जिससे आपको समझ में आए। ठीक है, मैं इसको रिफ्रेश कर लेता हूँ थोड़ा सा। ओके, तो यहाँ मैं इसको ऊपर कर देता हूँ इस साइड को। ठीक है, अब देखो अगर यूज़र यहाँ पे वन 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 वाला ऑलरेडी अवेलेबल है, तो अगर मैं ये वाली ईमेल आईडी टाइप करता हूँ तो मेरे पास, अगर मैं साइन इन कर रहा हूँ, यूज़र क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है, तो अभी देखते हैं मैं क्या कर रहा हूँ। मैंने ये डाल दिया ऑलरेडी और मैंने one two three four five six डाल दिया। मैंने इस पर क्लिक किया तो देखो मेरे पास ऑलरेडी आ गया, क्योंकि यूज़र लॉग्ड इन, क्योंकि मैंने साइन इन किया और ये ऑलरेडी डेटा अवेलेबल था। ठीक है, ओके, इतना समझ में आ गया। अब अगर मान लो कि मैंने एक ऐसा डेटा डाल दिया जो अवेलेबल नहीं है, तो क्या आएगा? यूजर नॉट फाउंड, मतलब हमारा जो यूज़र है वो नहीं मिल रहा क्योंकि इसके अंदर है ही नहीं, वो रजिस्टर ही नहीं हुआ। ठीक है, अब अगर मुझे नया यूज़र क्या करना है, रजिस्टर करना है, तो मैं साइन इन की जगह पे मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मेरे जो कोड है, एक्चुअल में मैं आपको डेमो दिखा रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं अभी यूज़र साइन इन वाला कोड रन कर रहा था। अगर मैं क्रिएट यूज़र का कोड रन करता हूँ, ठीक है, तो अब अगर मान लो मैं चाहता हूँ कि कोई नया अकाउंट क्रिएट करूँ, तो मैं वन वन का अकाउंट यहाँ पे आपको नहीं दिख रहा है, तो मैं इसको क्रिएट करना चाहता हूँ, तो मैं इस पर दोबारा से बटन मैंने सेम ही यूज करा है, बट मैंने यहाँ पे वन वन वाला अकाउंट क्रिएट करा है। ठीक है, तो यहाँ पे देखो user account created and signed in. अगर मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पे आप देखोगे गौरव वन वन के नाम से एक अकाउंट आ जाएगा, ये आ गया। ठीक है, तो मतलब हमारा नया अकाउंट भी क्रिएट हो रहा है। ठीक है, अब अगर मैं मान लो दोबारा से सेम चीज़ फिर से दोबारा से सेम ईमेल आईडी यूज़ करता हूँ और फिर से नया अकाउंट बनाने क्रिएट करता हूँ, तो क्या होगा, कोशिश करता हूँ तो यहाँ पे देखो एरर आ गया कि भाई ऑथ जो है ईमेल आईडी जो है वो ऑलरेडी इन यूज है, कोई दूसरा अकाउंट इसे यूज कर रहा है, तो हम नहीं कर सकते। तो इस केस में हम क्या कर सकते हैं, यूज़र को मैसेज भी दिखा सकते हैं कि जो हमारा ईमेल आईडी क्रिएट यूज़र का जो प्रोसेस है उसे हम वैलिडेट भी कर सकते हैं इन सारी मैसेजेस के आ, साथ। ठीक है, तो फिर ये सारी चीज़ें हम इस वीडियो में करने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखना है, ज़्यादा टफ नहीं होने वाला, बिल्कुल ईजी है ये, क्योंकि Authentication के अंदर सबसे ईजी प्रोसेस यही वाला है। ठीक है, तो फिर स्टार्ट करते हैं।
ओके, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं क्या करना है, आ, पहले हम एक स्क्रीन की यूआई बना लेते हैं, क्योंकि ईमेल और password हमें एंटर करना पड़ेगा, तभी हम लॉगिन ईमेल और password के साथ अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, है ना। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक नॉर्मल सी एक स्क्रीन बना लेता हूँ जिसका मैं नाम रख लेता हूँ email pass auth dot J S, और इसको आर एन एफ ई करके मैं एक स्क्रीन बना लेता हूँ। और यहाँ पे इंडेक्स डॉट जे एस में जाके मैं इस ऐप को हटा के क्या करता हूँ, ईमेल पास ऑथ वाले को मैं कर लेता हूँ कॉल, ठीक है। तो यहाँ पे अभी नॉर्मल स्क्रीन आ गई। ओके, और मुझे क्या करना है, यहाँ पे थोड़ा सा स्टाइल देंगे हम, क्विक स्टाइल देंगे हम, इसमें फ्लेक्स वन कर लिया, और जितना भी जो कुछ हम बनाएंगे उस सबको सेंटर में रखेंगे। तो मैं अलाइन आइटम्स सेंटर ले लेता हूँ, ठीक है। तो ये टेक्स्ट यहाँ पे सेंटर में आ गया। इसकी यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, टेक्स्ट इनपुट लेंगे और इसको हम यहाँ पे प्लेस होल्डर के साथ एंटर ईमेल, ईमेल और थोड़ी सी इसको स्टाइल दे देते हैं विथ 90%, height 55, border width 0.5, border radius 20। तो ये कुछ इस तरीके से हमारा व्यू बन गया। इसको 55 या 50 ले लो और इसको पैडिंग लेफ्ट 20, ठीक है। तो अब क्या करना है, मैं ये वाला टेक्स्ट इनपुट को दो, दो बार, एक बार और एक और कॉपी कर लेते हैं, कॉपी करके हम कर देते हैं पेस्ट, और इसमें मार्जिन टॉप ले लेते हैं 30, और यहाँ पे हम एंटर password डाल देते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या करते हैं, एक टचेबल ऑपेसिटी लेके एक बटन बना लेते हैं, उसके बीच में एक टेक्स्ट डालते हैं, क्रिएट अकाउंट, ठीक। इसको थोड़ा सा स्टाइल दे लेते हैं <clears throat> विथ 90%, height 50, border radius 20, margin top 50 और justify content center, align items center। इसका कुछ बैकग्राउंड कलर देना होगा, तो बैकग्राउंड कलर ये ठीक है, यहाँ टेक्स्ट का टेक्स्ट का कलर भी दे देते हैं, कलर ओके। तो ये हमारा हमारा एक छोटा सा फॉर्म बन गया है जिसकी हेल्प से हम क्या करने वाले हैं, फायरबेस में अकाउंट क्रिएट करेंगे ईमेल और password का यूज़ करके, ठीक है। अब मुझे ऑथ की जो भी डिपेंडेंसीज वगैरह हैं वो हम इस पर काम कर लेते हैं। तो चलते हैं कंसोल पे, फायरबेस कंसोल पे। तो यहाँ पे आप देखोगे जब फायरबेस कंसोल पे आप लॉगिन करोगे तो यहाँ पे ऑथराइजेशन वाले ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ पे आप देखोगे जब ये स्टार्टिंग में आपने कुछ नहीं किया होगा तो आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। Authentication authentication and manage users from variety of providers without <clears throat> server side code. Okay, क्योंकि ये सर्वर साइड कुछ firebase firebase खुद यूज़ कर रहा है सर्वर है ना। यहाँ पे गेट स्टार्ट पे क्लिक करेंगे हम। यहाँ पे इतने सारे ऑप्शन दिए हुए हैं, ठीक है। हमें पहले email password का करना है तो इस पर क्लिक करेंगे और इसको इनेबल कर देना है, ठीक है, और इस पर सेव कर देंगे। पहला स्टेप हो गया, ठीक है। अब हमें दूसरा क्या करना है भाई, दूसरा स्टेप करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जाना पड़ेगा आर एन फायरबेस की साइट पे, आर एन फायरबेस, ठीक है, react Native Firebase. यहाँ पे जाके हमें चूज़ करना है Authentication, और Authentication में जाके यहाँ पे हमें सबसे पहले ये वाला पैकेज इंस्टॉल करना पड़ेगा, यार ऐड ये ये तो मैं यहाँ पे इसको पेस्ट कर देता हूँ। दूसरी चीज़ में यार ये वाला ऑथ वाला करना पड़ेगा, तो ये भी हमें पेस्ट करना पड़ेगा। ये पेस्ट कर दिया, ठीक है, ये दोनों इंस्टॉल हो गए। और मुझे क्या करना है, एक बार app को रन कर लेना है दोबारा से, थोड़ा सा टाइम लगेगा। तब हम क्या करते हैं, यूआई का जो भी काम है वो भी साथ में फिनिश कर लेंगे अभी जल्दी से। मैं कुछ नहीं, दो स्टेट लेनी है, ठीक है, तो कोड सेव नहीं करेंगे, यहाँ पे हम दो स्टेट ले लें जल्दी से। Const email set email use email use state empty ले लिया मैंने, कॉन्स्ट password सेट password, और ये से लेंगे यूज स्टेट, और इसे भी हमने एम्प्टी ले लिया स्टार्ट में, ठीक है। मैं क्या करना है, दोनों email वैल्यू के अंदर इसको email डाल दो और ऑन चेंज टेक्स्ट में जाके जो भी टेक्स्ट आएगा चेंज होके उसे मैं क्या कर देना, सेट email के अंदर टेक्स्ट को डाल देना है। ये दोनों लाइन को हमें कॉपी करना है सेम हमें password के लिए, और यहाँ डाल देना। और यहाँ पे क्या करना है, हमें सिर्फ password डाल देना है और यहाँ पे सेट password डाल देना है, ठीक है। एक यहाँ पे एक फंक्शन बना लेते हैं, कॉन्स्ट क्रिएट क्रिएट यूज़र, ठीक है। और यहाँ पे इस फंक्शन के अंदर जो भी फायरबेस का हमारा कोड है, यहाँ पे हम देखेंगे ईमेल और password वाला जो कोड है क्रिएट करने का, email password sign in, ठीक है, ये वाला। तो हमें यहाँ पे देखो पहले सबसे पहले इंपोर्ट करना है ऑथ को, तो ये इंपोर्ट वाली लाइन है, इसको हम कॉपी करेंगे और यहाँ पे पेस्ट करेंगे, ठीक है। दूसरा इन्होंने ये ऑथ का कोड दिया है जिसमें ऑथ जो हमने यहाँ पे इंपोर्ट किया वो यूज़ कर रहे हैं। उस फंक्शन के अंदर एक और create user with email and password, ठीक है। तो इसमें ईमेल आईडी ये है और जो भी हमने password डाला ये password. देन अगर सक्सेस होता है उसके अंदर ये वाला कंसोल दिखा रहे हैं। देन के अंदर अगर कोई एरर आएगा तो कैच के अंदर उस एरर को हम यहाँ पे चेक कर रहे हैं कि कौन सा एरर है। ईमेल ऑलरेडी वहाँ पे ऑलरेडी फायरबेस के अंदर अवेलेबल है, मतलब यूज़र ऑलरेडी क्रिएटेड है, या फिर जो ईमेल आपने दी है यूज़र ने दी है वो रॉन्ग है, उसका फॉर्मेट सही नहीं है, तो इस तरीके से एरर दिखा रहे हैं। तो इस पूरा कोड को हम क्या करेंगे, कॉपी करेंगे और यहाँ जाके अपने फंक्शन के अंदर पेस्ट कर देंगे और अपने हिसाब से इसे यूज करना है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करना है भाई, यहाँ पे हमें ईमेल कर देना है, यहाँ जो हम password डाल रहे हैं वो password कर देना है, ठीक है। और इस फंक्शन को हमें क्या करना है, जब भी हम इस बटन पे क्लिक करेंगे ऑन प्रेस, इस बटन के अंदर, इस ऑन प्रेस के अंदर क्रिएट यूज़र वाला कोड को कॉल कर देंगे, ठीक है। अब हम थोड़ा सा यहाँ देखते हैं और कंसोल को भी हम यहाँ पे कर लेते हैं सामने, ठीक। ये कंसोल हो गया हमारा। मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे ईमेल ऐड करता हूँ। मान लो अभी हमारा जो पहले हम चेक कर लेते हैं, एक बार फायरबेस में चलेंगे हम, यहाँ देखेंगे अभी हमारे यूजर्स, यूजर्स अभी देखेंगे तो यहाँ पे क्या है, कुछ नहीं, नो यूजर्स फाउंड आ रहे हैं, ठीक है। इसको मैं एक साइड, एक साइड में इसे भी कर लेता हूँ यहाँ पे, और अपने मोबाइल को कर लेता हूँ यहाँ पे, ठीक है। और इस कंसोल को, इस कंसोल को कर लेता हूँ यहाँ पे, जिससे आपको सारी चीज़ें दिखाई दे। यहाँ यूज़र आएगा, यहाँ पे मेरा कंसोल आएगा, ठीक है, और मोबाइल दिख रहा है। तो मान लो मैंने Gaurav at Gmail dot com नाम का मैंने एक मान लो अकाउंट यहाँ पे ईमेल आईडी डाली और password में one two three four five six डाला और मैंने क्या करा, क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करा। User account created and signed in. अभी देखो यहाँ पे कुछ आया नहीं, क्यों नहीं आया, क्योंकि हमें इसे रिफ़्रेश करना पड़ेगा। हमने रिफ़्रेश किया, रिफ़्रेश होगा यहाँ पे, ठीक है। Gaurav at the rate Gmail dot com और यहाँ पे पास यूज़र आईडी जनरेट हो गई है और password हमारा ये प्रोवाइडर कौन सा, ईमेल वाला, टाइम देख सकते हो सत्ताईस फरवरी का, ठीक है। अभी मान लो मैंने एक और, अभी एक ही है गौरव नाम का, मैं क्या करता हूँ यहाँ पे गौरव की जगह पे मान लो मैं कुछ गौरव वन टू थ्री नाम की ईमेल आईडी डालता हूँ, ठीक है, वन टू थ्री नाम की ईमेल आईडी डालता हूँ और मैं पास क्रिएट अकाउंट पे फिर से क्लिक करता हूँ, ठीक है, और मैं क्या करता हूँ इसको फिर से रिफ्रेश करता हूँ। हमने जो ईमेल आईडी डाली थी वो डाली थी Gaurav at the rate one two three, oh sorry Gaurav one two three at the rate Gmail dot com, ये यहाँ पे आ गई है, इसकी भी यूजर आईडी जनरेट हो गई है, ठीक है। तो इससे क्या हो गया कि हमारे पास यहाँ पे अकाउंट क्रिएट हो रहे हैं। तो ये बात थी क्रिएट अकाउंट की। अब मैं इसको यूज़र को लॉगिन भी तो करना होता है ना, इस जो हमने अकाउंट बनाया, ईमेल आईडी भी दी, हमने password भी दिया, इन ईमेल आईडी और password दोनों का यूज़ करके हमें लॉगिन करना होता है। तो मान लो यहाँ पे मैंने Gaurav at the rate one two three at the rate Gmail dot com और Gaurav at the rate Gmail dot com दोनों के password मैंने सेम रखे थे, बट ईमेल आईडी अलग अलग थी। तो हम क्या करेंगे, अब इस क्रिएट अकाउंट वाले बटन की जगह पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे यूआई में साइन इन ले लेते हैं, ठीक है, साइन इन अकाउंट क्रिएट करा है भैया तो साइन इन करेंगे ना। तो ये क्रिएट यूज़र वाला कोड जो है इसी पे मैं एक क्या करता हूँ, कॉन्स्ट यूज़र साइन इन, मैंने फंक्शन बना लिया साइन इन नाम का, और इसके कोड हम जाके कहाँ चेक करते हैं, आर एन firebase की साइड पे। उन्होंने बोला भैया साइन इन अगर हम करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, क्रिएट यूज़र का तो ये है, यहाँ पे देखो कहीं साइन इन का भी ऑप्शन होगा, ठीक है, साइन इन, साइन इन के एक काम करते हैं, इसमें कोड मुझे दिख नहीं रहा, यहाँ नहीं दिख रहा, कोई नहीं, बट मैं खुद से लिखने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ये हमारा मोबाइल है, यहाँ पे मैं क्या करना है, सबसे पहले ऑथ कॉल करना है, ऑथ के बाद हमें sign in with email and password, ठीक है। इसके अंदर क्या ईमेल और password हमें स्ट्रिंग में देना पड़ता है, जो ईमेल और password हमें एंटर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ईमेल और password दे दिया और देन हमें देन कॉल करना है, उसके अंदर जो भी रिस्पॉन्स आएगा वो हमें दिखाना है, ठीक है। सेम ही है जो ऊपर कोड हम क्रिएट के लिए यूज़ कर रहे थे, बस यहाँ पे मैंने फंक्शन चेंज कर दिया। यहाँ पे sign in with email password था, वहाँ पे क्रिएट यूजर था, ठीक है। और अगर कोई एरर आएगा तो वो कैच के अंदर आएगा, मैं एरर को यहाँ लिख लेता हूँ और क्या करूँगा, जो भी एरर आएगा उसको हम कंसोल डॉट लॉग करके उस एरर को दिखा लेंगे, ठीक है। इतना समझ में आ गया। यहाँ पे अगर लॉगिन हो जाता है तो मेरे पास अलर्ट आएगा, क्या अलर्ट यूज़र लॉग्ड इन, ठीक है। अब ये वाला फंक्शन हमें कॉल करना है, कहाँ पे कॉल करेंगे, यहाँ पे क्रिएट यूज़र की जगह पे हमें क्या करना है, यूज़र साइन इन, ओके, ठीक। तो देखो दिख रहा है लेफ्ट में मैंने क्या करा, अभी गौरव वन वन नाम का कोई भी अकाउंट नहीं बनाया है। तो देखते हैं हमारे पास क्या आएगा। तो मैंने यहाँ पे अपना कंसोल ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। और तो मैं इस पर साइन इन पे क्लिक करा मैंने, auth user not found, there is no user record corresponding to this identifier, मतलब यूज़र जो है, जो मैं पास ये ईमेल आईडी और password डालूँ, इससे रिलेटेड कोई भी यूज़र नहीं है, यूज़र नॉट फाउंड का हम आ, हमें एरर मिल रहा है इस तरीके से, ठीक है। अब अगर मैं वन टू थ्री डालूँ जो ऑलरेडी यूज़र है हमारा, तो अगर मैं इस पर क्लिक करूँगा तो क्या आएगा, यूज़र लॉग्ड इन, मतलब यूज़र ऑलरेडी है, ठीक है। अब क्या करता हूँ भाई, ये तो हमारा साइन इन वाला केस हो गया। अब मैं करता हूँ यही यूज़र साइन इन वाला केस को अभी मैं हटा के क्रिएट यूज़र वाले द्वारा से क्लिक करता हूँ और यहाँ पे क्या करता हूँ, इस वाले के अंदर क्रिएट यूज़र वाला कोड चलाएंगे और इसमें वही वाला अकाउंट दोबारा से मुझे डालना है जो क्या है, जो ऑलरेडी हमने डाल रखा है वहाँ पे। तो क्या होगा, जब ऑलरेडी यूज़र रजिस्टर्ड है तो हमारे पास मैसेज आना चाहिए कि यूज़र ऑलरेडी रजिस्टर्ड या फिर एग्जिस्टिंग कुछ ऐसा आएगा। तो देखते हैं, सेव करना पड़ेगा। हम्म, यहाँ देखो, auth email already email already in use, the email address is already used by another account. मतलब हमारे पास एक एरर आ गया कि भैया जो तो ईमेल आईडी अब दोबारा से फिर साइन इन करने की बोल रहे हो ये नहीं होगी, मतलब क्रिएट अकाउंट दोबारा से करने को बोल रहे हो, क्यों नहीं हो रही, क्योंकि ऑलरेडी ये एग्जिस्टिंग है हमारे कहाँ पे, हमारे यूज़र वाले डेटाबेस के अंदर, है ना। तो हम क्या कर सकते हैं, हमें कोई यूनिक यूज़ करनी होगी। तो मान लो यूनिक मैंने वन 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 डाल दी और मैंने फिर से साइन इन क्लिक किया, मतलब क्रिएट यूजर था यहाँ पे तो साइन इन लिखा हुआ बटन में, तो आप देखोगे यूजर अकाउंट क्रिएटेड, मतलब अकाउंट अब दोबारा से क्रिएट हो गया। अब इन सारी चीज़ों के बेस पे आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे जो क्रिएट यूजर के जो मैसेजेस आ रहे हैं इनके बेस पे आप अपने हिसाब से क्या कर सकते हो, आ, सारी कंडीशंस विद मैसेज बॉक्स होता है ना, डायलॉग बॉक्स या अलर्ट के साथ आप दिखा सकते हो, जो भी आप चाहो वैसा कर सकते हो। जब यूज़र साइन इन हो रहा है सक्सेसफुली तो आप नेक्स्ट स्क्रीन के नेक्स्ट स्क्रीन पे भी ले जा सकते हो। और जो यहाँ पे आईडी मिल रही है, ठीक है, जो आईडी यहाँ पे हमारी जनरेट हो रही है, ये आईडी हमें कैसे पता चलेगी, क्योंकि अगर हम साइन इन कर रहे हैं तो उस केस में हम कैसे इस आईडी को पता कर सकते हैं, तो वो देखेंगे हम। जैसे यहाँ पे मैंने यहाँ यूजर साइन इन का डाला तो यहाँ पे मुझे एक रिस्पॉन्स भी तो मिल रहा होगा ना, ठीक है। तो अगर मान लो ये रिस्पॉन्स मैं यहाँ पे दिखाना चाहूँ जेसन डॉट स्ट्रिंगीफाई करके देखूँगा, क्या पता हमें ऑब्जेक्ट मिले। तो मैं यहाँ पे इसके अंदर रिसोर्स डाल दूँगा, ठीक है। और मैं यहाँ पे साइन इन ही करता हूँ, क्रिएट यूज़र वाला कोड को मैं कमेंट कर देता हूँ और साइन इन करके हम देखते हैं, ठीक है। तो देखो ये ऑलरेडी ईमेल आईडी और password हमने रजिस्टर कर लिया। मैंने यहाँ पे दोबारा से क्लिक करा तो यहाँ देखो मुझे additional info is new something पूरा कुछ आ रहा है, ठीक है। मैं चाहता हूँ इसको कंसोल भी करा देते हैं डेटा, जिससे हमें पूरा नॉलेज मिल सके इसके बारे में। तो भाई मैं इसको कंसोल भी कराऊंगा, कंसोल डॉट लॉग, और ये मैंने डाल दिया, ठीक है। तो यहाँ पे हम अपने कंसोल वाले में चेक कर सकते हैं पूरा डेटा। ये देखो is new user false, क्योंकि यूज़र नया नहीं है, ऑलरेडी है ये, तो हम साइन इन कर रहे हैं इस वजह से। यहाँ देखो इसकी आईडी हमें मिल रही है, यू आई डी मतलब यूनिक आईडी जो हमें यूज़र की मिल रही है ये। तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, इस यूज़र आईडी को निकाल के अपने लोकल स्टोरेज में सेव कर सकते हैं और हम आगे जब भी हमें ऐप के अंदर यूज़ करना है तो वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। या फिर मान लो अगर हम फायरबेस से लॉगिन साइन अप करा तो अगर हम कहीं और स्टोरेज में इसको, इस यूज़र आईडी को यूज़ करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये पूरी डिपेंड करता है आपके ऊपर, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है। तो आई होप आपको ये ईमेल और password का वीडियो हेल्पफुल लगा होगा और काफ़ी इजी था ये स्टेप, क्योंकि ये सबसे ये Authentication वाले प्रोसेस के अंदर सबसे इजी वाला Authentication है। तो आई होप आपको हेल्पफुल लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।